भाई एक बहुत भारी भरकम स्टेटमेंट दे दिया साइमन डोल ने। साइमन डोल आपको पता है कमेंटेटर हैं, न्यूजीलैंड के प्लेयर रहे हैं। बार बार उन्होंने मतलब अपने जब कमेंट्री में भी थे तो उन्होंने बाबर के ऊपर इल्जाम लगा दिया था कि बाबर खुद से रोड बनाता है और ऐसी पिचेस पे खेलता है पाकिस्तान में। तो Simon Doull has been outspoken. अब ब्रेकिंग न्यूज क्या है आपके लिए? साइमन डोल कमेंटेटर ने बोल दिया कि हार्दिक Pandya फिट ही नहीं है, हार्दिक Pandya INJURED है। ये साइमन डोल ने बोला है कि you go out and make a statement by opening the bowling in game number one. क्या बोल रहे हैं कि पहली गेम में आके हार्दिक Pandya ने बॉलिंग कराई, पहला ओवर कराया और सडनली एकदम से you are not required, he is injured, I am telling you there is something wrong with him, he is not admitting it. मतलब हार्दिक Pandya मान नहीं रहे हैं लेकिन वो INJURED है अकॉर्डिंग टू साइमन डोल। वो कह रहे हैं जो मैं उसकी गेम देख रहा हूं, जिस तरीके से उसने बाद में बैटिंग करी है और जो बॉलिंग करी है वो INJURED है और वो मान नहीं रहा है या बता नहीं रहा है। There is something wrong with him for sure, that is my gut feeling, ये बोला है साइमन डोल ने। अगर आप साइमन डोल को थोड़ी सी बात को परखें, हम इसकी गहराई में जाएं, चलिए मान लिया पहले मैच में पहला ओवर डाला था, ठीक है ना, वहां पे तनकीद हुई थी कि भाई बुमराह को नहीं दिया, बुमराह को नहीं दिया, तीसरा ओवर भी डाला था मेरे ख्याल से, बॉलिंग कराई थी, तीन ओवर डाले थे।
तीन ओवर डाले थे।
सेकंड मैच के अंदर भी उन्होंने ओवर डाला था, सेकंड मैच में भी तीसरे ओवर में लेके आए थे, एस आर एच वाला मैच था, वहां पे ट्रेविस हेड की कैच छूट गई थी, उसके बाद उन्होंने मयंक अग्रवाल को आउट भी किया।
एस आर एच वाला मैच।
अगर बॉलिंग की बात है, पहले मैच में बैटिंग करने जल्दी नहीं आए, सेकंड मैच में बैटिंग करने चार नंबर पे आ गए, तो भाई पहले दो मैचेस में तो कोई दिक्कत नहीं थी, तीसरे मैच में और चौथे मैच में बॉलिंग नहीं कराई थी, आरआर वाले मैच में बॉलिंग नहीं कराई और चौथे मैच में भी बॉलिंग नहीं कराई, राइट।
हम्म। बिल्कुल नहीं थी। आरआर वाला मैच। दिल्ली वाला।
आरसीबी वाले मैच में एक ओवर डाला था जिसमें तेरह रन खाए थे।
एक ओवर डाला था।
जी।
आरसीबी वाले मैच हाँ। में एक ओवर कराया हार्दिक ने, दो मैच में बॉलिंग नहीं कराई थी, आरसीबी वाले मैच में एक ओवर कराया जहां पे तेरह रन खाए थे। और अगर इन सारे मैचेस में देखो बैटिंग भी रन बॉल टाइप ही हुई थी।
हाँ।
पहले मैच में रन आए थे जब उनको लास्ट ओवर में उन्नीस रन चाहिए थे, छक्का चौका मारा था और उसके बाद आउट हो गए थे।
चार पे ग्यारह।
और उसके बाद वाले मैच में स्ट्रगल किया बहुत, रन नहीं बने थे। तीसरे मैच में भी कुछ खास नहीं था, चौथे में आप देख लो, आर, पांचवें मैच में रन आए आरसीबी वाले मैच में, लेकिन वहां पे एक ही ओवर डाला। अब अगर आप टोटलिटी में देखो तो तीन मैचेस में बॉलिंग कराई है और दो मैचेस में रन आए हैं।
हम्म।
एक पहले वाला छोड़ दो यार, वो चार में ग्यारह is not, I am not counting that, लेकिन वो 125 पे जब निपटी थी आरआर वाला मैच और ये आरसीबी वाला मैच में अच्छे रन आए हैं, मतलब तगड़े लग रहे थे, छक्के चुक्के लगाए उन्होंने।
आरआर वाला मैच और कल का मैच।
हाँ। अब इस बेस पे क्या ये बोल देना सही होगा कि भाई वो फिटनेस नहीं है और आपने स्टेटमेंट दी थी पहले मैच में आके बॉलिंग कराई फिर बॉलिंग नहीं कराई, तो मेरी गट फीलिंग है कि INJURED है। भाई हमने पिछले सीजन भी देखा था कि हार्दिक ने बीच में बहुत बॉलिंग कराई नहीं थी।
हम्म।
अच्छा, उससे पहले वाला सीजन जब जीटी जीती थी तो रेगुलरली बॉलिंग कराई है, ऑलमोस्ट सारे मैचेस में बॉलिंग डाली थी और अच्छी बॉलिंग डाली थी।
हम्म। हम्म।
तो क्या हम साइमन डूल की जो ये रीड है, जो बोल रहे हैं गट फीलिंग कि I am telling you he is injured, भाई अगर वो वाकई INJURED है तो क्या फिर से एक तो मुंबई इंडियंस को तो इसीलिए तो नहीं अंबानी साहब जो है ड्राइवर बने हुए हैं रोहित शर्मा के, उनके लिए गाड़ी भी चलाई जा रही है, रोहित शर्मा से पोस्ट मैच में बातें भी करी जा रही है, क्योंकि इनको अंदर की खबर तो इनको पता होगी।
हम्म। बिल्कुल पता होगी।
और जो फिजियोज वगैरह हैं या जो टीम की मैनेजमेंट है, उन्होंने अंबानी साहब को तो खबर दे ही दी होगी, टीम ओनर को पता होगा, हार्दिक बताए ना बताए सार्वजनिक तौर से।
बिल्कुल।
सेकेंडली भाई अगर ये वाकई में INJURED फिर से है तो भाई टीम इंडिया के लिए क्या रेपरकशंस होंगे, because ये तो टीम में नहीं होगा फिर।
सही बात है।
और अगर ये टीम में नहीं होगा तो फिर से हम उसी मुसीबत में फंस जाएंगे जिसमें हम WORLD CUP में थे कि जब ये बाहर
अगर होता तो।
21 वाला WORLD CUP.
हुआ हमारा एक ऑलराउंडर्स का स्लॉट, हमारे पास ऑलराउंडर है ही नहीं भाई, कौन है?
हम्म।
है ही नहीं।
शिवम दुबे बॉलिंग नहीं कराता,
शिवम दुबे।
हम्म।
वेंकटेश अय्यर को आपने टेस्ट नहीं करा हुआ, वो भी बॉलिंग नहीं कराता, किसको खिलाओगे? तो आप तो बहुत बुरा फंस जाओगे WORLD CUP में, आपका उपकप्तान बाहर हो गया और जगह किसकी बनेगी किसकी नहीं बनेगी वो तो बाद में देखेंगे,
फंस जाओगे।
फिर तो दुबे को लेकर भी आना पड़ेगा आपको।
लेकिन ये तो फिर से लटकने वाली बात होगी। अगर वाकई में साइमन डोल की बात में दम है, ना ही सिर्फ मुंबई इंडियंस को खामियाजा भुगतना पड़ जाएगा, जहां इतने पैसे करके करोड़ों रुपए खर्च करके आप लेके आए हो उसको, और उसके बाद वो फिट भी नहीं है या फिर से INJURED हो गया, और सेकेंडली टीम इंडिया के लिए WORLD CUP के लिए नुकसान हो गया। लेकिन आपको लोग को क्या लगता है, कितना दम लगता है आपको साइमन डोल की बात में कि हार्दिक pandya, क्या हार्दिक pandya वाकई में INJURED लग रहा है?
यार मेरे हिसाब से ना हार्दिक pandya का अगर इस, सिर्फ इस बेसिस पर कहा जा रहा है कि हार्दिक pandya जो है वो बॉलिंग रेगुलरली नहीं कर रहे हैं, तो भाई ये देखो हार्दिक pandya बैटिंग जब करने आ रहा है तो किसी भी तरह की कोई इंजरी कोई दिक्कत लग नहीं रही है।
हम्म।
हार्दिक pandya का क्या है ना कि उसका पिछला सीजन देखो, वो जब इंडिया का कैप्टन है, वो जब गुजरात का कैप्टन था पिछले IPL सीजन में, उतनी रेगुलर बॉलिंग वो वैसे भी नहीं करता यार। वो एक ऑलराउंडर है, वो पेसर नहीं है, और ऑलराउंडर्स की जब जब रिक्वायरमेंट होती है वो तब बॉलिंग करता है। सवाल उठता अगर वो आरसीबी वाले मैच में भी बॉलिंग ना करता, जब जब एक ओवर डाला तेरह रन दिए, जब जब हार्दिक pandya बैटिंग करने आ रहा है, मैदान पर आ रहा है, फील्डिंग कर रहा है, जब भी जब बॉलिंग की है, एक रुपए की दिक्कत नहीं लगी, पूरा आराम।
एक ओवर डाला, तेरह रन पड़े हैं, हाँ पूरा खड़ा तो हो रहा है, ठीक है,
कोई हो गया बैक पकड़ के बैठ गया, कभी कुछ हो गया, बिकॉज जब आपको याद हो हार्दिक pandya सेमी फिट होकर खेला था 2021 का WORLD CUP, तब कभी बैटिंग करते हुए फिजियो को बुला रहा है, कभी फील्डिंग के अंदर कुछ कर रहा था, तब फील्डिंग में भी बुलाना पड़ रहा था, हल्का सा डाइव लग गई, फिजियो को बुला रहा है, देख रहा है, पीठ चेक हो रही है, बैटिंग में ही हो रहा है।
बॉलिंग तो कर ही नहीं रहा था।
हार्दिक pandya को हमने लंबी बैटिंग करते हुए भी देखा है, राजस्थान वाला जो इनका गेम था वहां पर कोई ट्रबल नहीं लगी। तो मेरे हिसाब से जो इस समय with very due respect Simon Doull sir की जो इस समय गट फीलिंग है, तो गट फीलिंग ही है यार, कोई है नहीं मसला ऐसा।
आपको भी लग रहा है, आपको भी लग रहा है कि इस बात में कोई दम नहीं है कि हार्दिक INJURED है?
मेरा इस पे यही पॉइंट है। देखो यार क्या हुआ था आपको याद होगा ओडीआई WORLD CUP के अंदर जब बांग्लादेश वाले मैच में हार्दिक INJURED हुए थे, है ना, उसके बाद आ रहा था कि अब आएंगे अब आएंगे, आ ही नहीं रहे थे, नॉकआउट्स में आएंगे, फिर बाद में आया Hardik Pandya ruled out of WORLD CUP, है ना। उसके बाद बाद में ये भी रिपोर्ट्स आई थी, इवन हार्दिक pandya ने खुद नहीं बताया था कि मैं अपने आप को पुश करने की कोशिश कर रहा था कि मैं WORLD CUP खेलूं। जब एक खिलाड़ी अपने आप को पुश करने की कोशिश कर रहा था और उसके बाद नहीं खेल पाया तो उसको WORLD CUP खेलने की तो चाहती, सीधी सी बात। अगर हार्दिक pandya पूरी तरह से फिट नहीं होता तो भाई वो फिर एक भी ओवर नहीं डालता, सीधी सी बात है। फिर तो वो एक भी ओवर के लिए क्यों पुश करेगा अपने आप को, नहीं करेगा। उसके बाद बॉलिंग ऑप्शंस हैं, सिर्फ वो इकलौता बॉलिंग ऑप्शन तो है नहीं, बैटिंग करने आ जाता। लेकिन हार्दिक pandya की बात यहाँ पे यही है कि भाई सीधी सी बात है, उनको भी पता है मैंने टी ट्वेंटी WORLD CUP खेलना है, अपनी बॉडी को वो भी पुश नहीं करेंगे। जब जय शाह साहब ने बोल दिया कि हार्दिक Pandya वाइस कैप्टन है तो उनको पता है कि मेरे को एक आगे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं अपनी बॉडी को पुश नहीं करूंगा एंड करना भी नहीं चाहिए, सीधी सी
हम्म।
जी।
बात है।
बट इसमें एक, इसमें एक पेज बहुत बड़ा है। अगर हम आज से तकरीबन 5-6 महीने पहले जाएं, न्यूज़ 18 की रिपोर्ट आती है WORLD CUP के बाद, नवंबर 20 से 25 के बीच में रिपोर्ट आई।
हम्म।
हार्दिक वापस आएगा।
न्यूज़, हाँ, हाँ, न्यूज़ 18 की वो रिपोर्ट थी जहां पर एनसीए के मेडिकल स्टाफ ने न्यूज़ 18 को बताया था कि हार्दिक Pandya के कमबैक के लिए कैसा प्लान रेडी किया गया है। उस प्लान के तक, उस प्लान के हिसाब से तकरीबन 18 हफ्ते का एक प्लान हार्दिक Pandya के लिए डिसाइड किया गया था। तब भी Sports Yaari पर ये लाइव मैंने किया था पूरा करके कि हार्दिक Pandya शायद स्टार्टिंग मैचेस मिस करें, क्योंकि नवंबर के बीच के हिस-, नवंबर मिड के हिसाब से अगर हम 18 हफ्तों को क-, कैलकुलेट करें, जितने भी वीक्स थे, मैं एग्जैक्टली वो रिपोर्ट अभी निकाल के दिखाऊंगा भी आपको, उसके हिसाब से तकरीबन हार्दिक Pandya मार्च 15 या 20 तक ही फिट हो रहे थे।
हम्म।
और एनसीए ने जो मेडिकल क्लियरेंस दी हार्दिक Pandya को, वो भी अगर आपको याद हो मार्च के दूसरे हफ्ते में IPL के तुरंत, IPL के शुरू होने से बिल्कुल कुछ दिन पहले ही आई थी। अगर हम उस रिपोर्ट को ताल्लुक, ताल्लुक में रखें, suryakumar yadav का भी तकरीबन सेम प्लान था। सूर्य ने तो स्टार्टिंग गेम्स मिस किए, हार्दिक Pandya कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फास्ट ट्रैक तो हुआ ही हुआ है।
नहीं यार, बहुत टाइम लिया है उसने, फास्ट
नहीं, लेकिन
नहीं, बट अगर मैं रिपोर्ट पर जाऊं वो वाली तो
ट्रैक क्या ही होगा, बहुत टाइम लिया
मुझे
मेडिकल स्टाफ से आई थी
उसको भी छोड़ो आप, फास्ट ट्रैक हुआ है कि नहीं हुआ, लेकिन अभी फिट है कि नहीं है ये सवाल किया गया जो आपने गेम देखी है उसके बिहाफ पे।
जी।
हाँ, तो मुझे क्या लग रहा है कि नो डाउट जो प्रियांशु ने भी बोला कि भाई अगर इंजरी होती तो वो अपने आप को पुश क्यों करते, बट अगर देखो साइमन डूल जो कमेंट्री भी कर रहे हैं, बड़ा क्लोजली उनको, अ, देख रहे हैं पास से, हर मैचेस क्लोजली कवर कर रहे हैं वो।
हम्म।
हार्दिक जब पहले मैच में 3 ओवर डालते हैं या सेकंड मैच में भी 2-3 ओवर डालते हैं, फिर जो तीसरा मैच या चौथा मैच में एक भी ओवर नहीं डाला, बॉलिंग नहीं की, बैटिंग में भी फंसे फंसे से नजर आए हैं। कल के मैच में उन्होंने बॉलिंग की एक ओवर ही, तो हो सकता है कि भाई वो दो मैचेस में शायद कोई इशू रेज हुआ हो या कोई प्रॉब्लम उनको हुई हो और, अ, यहाँ पर आरसीबी वाले मैच में अपने आप को टेस्ट कर रहे हो।
जी,
बट ओवरऑल 5 मैचेस को मैं देखूं जिस तरीके से वो अपने you know confidence से बोल रहे हैं, और उन्होंने भी बोला कि मेरी गट फीलिंग है।
हम्म।
देखो ऑलराउंडर है, ऑलराउंडर कभी बॉलिंग करेगा कभी नहीं करेगा, बट हाँ ये जरूर है कि भाई you know बॉलिंग में भी होना चाहिए।
तो हमें ओवरऑल लग रहा है कि नहीं, ऐसी कोई इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं है, क्योंकि सारी फील्डिंग भी कर रहा है,
हाँ। मुझे लग रहा है शायद हाँ
बैटिंग भी कर रहा है,
कप्तानी भी कर रहा है, बैटिंग भी
बैटिंग भी
सब कर तो
कर रहा है, बॉलिंग, मतलब
कर रहा है।
रहा है।
इतनी दिक्कत नहीं है। चलिए।